यह स्टूडेंट बेलकम बैक टू माई चैनल मैं डॉक्टर आधना तरपाथी आज मैं आप लोग के लिए एक्स्टेंशन एन कम्निकेशन या प्रसार सिख्छा का पार्ट पोर्त वीडियो लेकर आई हूं यह सभी बीए थार्ड ये पीजी टी टी असेस्टेंट प्रॉफेसर के एक्जाम में पूछे जाने वाले बहुत ही इंपोर्टन कुश्चन है तो आप लोग जरूर देखिए तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और जो इस्टुडेंट मेरे चैनल पर पहली बार आए प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए सो लेस्ट टार्ट देखिए वच्छो प्रसार की बिदियां प्रशार कार करता के लिए उतनी ही आवश्यक हैं जितनी एक मैकनिक क पेचकास घन एवं हतोड़ा आवश्य होता है यह परिवाश्य किसने दी है या यह कथन किसका है तो यह कथन है एसमेंजर का संचार माध्यम संदेशों में प्रेश्यक एवं ग्रह करता के मद्ध भौतिक पुल के समान है यह कथन किसका है यह कथन है ओपी धहमा एवं ओप भी भठनागर का 그럼 कि एक नशार झौक कि अर्डियन सब्धी की उत्पत्ति किस भासा के शब्द और ड्डि से हुई है यह शब्द लेटिन भासा से हुई है सुचना का वह तत्व जिसका की संप्रेशन या आधान ब्रदान किया जाता है उसे क्या कहते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं संदेश कहते है समाचार पत्र, सिनेमा, रेडियो, टीवी, आदि क्या है ये जनसंशार मात्या मैं संदेश कैसा होना चाहिए यह कुश्यन कई बार रपीट होता है तो आप लोग देख लिए इसको कैसा होना चाहिए संदेश सरल ब्यभारिक मिद्वियरी प्रभावसाली दवर आया जाने वाला इसमें चार आपके आएंगे लेकिन मैंने आपको इसलिए सारे बता दिये हैं जिससे आपको कोई भी ऑप्षन आ जाएगा तो राइट आप लोग कर पाएंगे ठीक है मैंने इस सेट में कोई चार ऑप्षन नहीं दिये हैं आपको वस आंसर बता रहे हूं इसमें उक्के स्टूडेंट अगला वुशन देखिए संचार माध्यमों को कितने भागों में बाटा गया है तो ये दो भागों में बाटा गया है कौन-कौन से दो भाग होते हैं पहला है परंपरागत संचार माध्यम और दूसरा है जन संचार माध्यम परंपरागत संचार माध्यमों के अंतरगत कौन-कौन से आते हैं इसमें देखिए प्राचिन कला संगीत ग्रामे भींद मुखिया मेंनला एवं और और देंघान आदे ऐखी चूं है फ्रती है और अधिgua जन संचार मठय माथ्यम के इनतरगत कौं कौं से आते होज़ा गौिंचिंद ना क्ट्रे कि वर क्षिशनम है चौँ में चौप आफ्षन दिये रहेंगे ठीक है या जनसंचार माध्यम कौन से हैं तो जनसंचार माध्यम के उधाराण हैं देख लिए समाचार पत्र समाचार अजेंसी सिनेमा रेडियो टेलिविजन मुबाइल आदे जनसंचार माध्यम के क्या कारे हैं इसमें देखिए फस्ट है सूचना संग्रे एबं प्रसार सूचना विशलेशन ग्यान के स्तर्म अब्रद्धी और मनरंजन सामदाई विकास कारिक्रम की धुरी किसी कहा जाता है ये प्रसार कारकर्ता को कहा जाता है सामदाई विकास कारका सुभारम कब हुआ था तो ये 2 अक्टूबर 1952 को भूद पूरास्पति स्वर्गी स्री डक्र राजिन प्रसात के करकमलोद्वारा किया गया था नेक कुशन भारत में रेडियो का प्रसारण कव हुआ तो यह हुआ था सन 1927 में भारत में दूरदर्शन का आरम कव हुआ तो यह 15 सितंबर 1969 को हुआ था यह कुशन कई बार रिपीट हुआ है तो आप लोग अच्छे से याद कर लिजिए कटपुतली कितने प्रकार की होती है यह भी कुशन कई बार पूछा जाता है तो यह चार प्रकार की होती है कटपुतली कौन कौन सी होती है फर्स्ट है हां से चलाने वाली कटपुतली सेकंड धागे से चलाने वाली कटपुतली थर्ड छड पर चलने वाली कटपुतली और फोर्थ है छाया वाली कटपुतली प्रेस्ट्रस्ट इंडिया के स्थापना कब होई तो ये होई थी 1947 में फ्लेस्ट का आकार कितना होता है ये कई वार कुश्यन आया है ये होता है 21 इंटू 27 सेंटिमीटर फ्लेस्ट कार्ड संख्या में कितने होने चाहिए लगभा होने चाहिए दस से बारा ठीक है और 18 से 20 से जादा बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए लेकिन इसके फ्लैस कार्ड के संख्या कितनी लगभा होने चाहिए लगभा 10 से 12 होने चाहिए फ्लैस कार्ड किस जन समुह के लिए उपयोगी है तो यह छोटे जन समुह के लिए उपयोगी होता है ग्राफ कितने प्रकार के होते हैं, ग्राफ चार प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, रेखा ग्राफ, गोलाकार ग्राफ, बार ग्राफ, चित्र ग्राफ जब बड़े कागज पर कुछ चित्र बनाकर एवं लिखाई द्वारा किसी समस्या पर ध्यान अकर्षित किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं हम तो उसे हम पोस्टर कहते हैं ठीक है जात कुछन देखिए पोस्टर की माप कितनी होने चाहिए तो यह होने चाहिए 28 इंटू 44 इंच जिन छेत्रों में बारताल आप में भासा की समस्या हो वहां किस माध्यम के द्वारा सिक्षण देना चाहिए वहां फ्लेश कार्ट के द्वारा सिक्षण देना चाहिए स्रब सा स्रब शामगरी क्या होती है जिसमें हम सुन सकते हैं किसी भी बात को तो जो सुनाई देने वाली चीज़ को हम कहते हैं यह प्रसाल सिक्षा के सादन होते हैं सरब्सामगरी में कौन-कौन सी आते हैं देखिए रीडियो टेलीफॉन टेपरकॉरडर और ग्रामोफॉन द्रस साधन कितने प्रकार के होते हैं तो यह दो प्रकार के होते हैं पहला है प्रक्षेपित और दूसरा है गैर प्रक्षेपित ठीक है प्रक्षेपित मतला प्रोजेक्टर प्रोजेक्टर के द्वारा जो चलाए जाते हैं इसके उधारण है फिल्म स्ट्रिप्स स्लाइड च और चलचेत्र ओपिक एवर हैट प्रोजेक्ट है सेकंड गैर प्रक्षेपित याने कि नौन प्रोजेक्टिट जिसमें प्रोजेक्ट की जरूरत नहीं होती है ठीक है यह है फोटोग्राफव्स पोस्टर या विग्यापन पत्र स्यांपट फ्लेश कार्ड सुचनपट तथा प्रकाशन और मूग अभन है अब इसमें कुशन कैसे बनेगा गैर प्रक्षेपित साधन कौन कौन से हैं इसमें से कोई भी ऑप्षन दे सकते हैं ठीक है गैर प्रक्षेपित में या कुछ प्रक्षेपित बाले के ऑप्षन दे देंगे और कुछ गैर प्रक्षेपित के तो उसमें से आप लोगों के इसलिए मैंने सारे बता दिये हैं, कोई भी option आएगा तो आप लोग write कर सकते हैं अगला question देखिए, dresses rub सामगे कितनी प्रकार के होती है, तो ये दो प्रकार के होती है, कौन कौन सी होती है, प्रक्षेपित और गय प्रक्षेपित, ये भी दो प्रकार की है, ठीक है, अब प्रक्षेपित के उधारान क्या है, cinema, television, इसमें क्या है, dress rub, मतलब जिसमें सुनाई भ देते हैं, और दिखाई भी देते हैं, जिनके माध्यम से हम प्रसारत कोई भी चीज को जनता तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है, तो उसमें कौन कौन सी माध्यम होते है, cinema, और television, प्रक्षेपित है ये, ठीक है, और गयर प्रक्षेपित में कौन कौन सा आएगा, कटपुतली, नाटक, छाय अभिने, गीतव भजन और नारे, अगला कुशन देखिए, बिराट चन संपर के लिए किस साधन का प्रियोग करना चाहिए, इसमें मैं सारे बता दे रहे हूं आपको, जितने भी बिराट चन संपर के लिए हैं, फिल्म एवं स्लाइट्स, छपी हुई सामगर प्रिया, रेडियो, अभियान, टेलिविजन, एंड राइट फोन आदे, लास्ट कुशन देखिए बच्चो, लिखेत प्रसार के साधन कौन कौन से हैं, ठीक है, इसमें हैं, बुलेटिन, लीफलेट्स, सूचना पत्र, वैक्तिगर्द पत्र, सर्कुलर लेटर आदे, ओके स्टूडन, मैंने आपके आज प्रसार शिक्चा के लगभग 26 कुश्चन आप लोग के कंप्लीट कराए हैं, इसके पहले मैंने जितने भी वीडियो डाले हूँ, आप लोग जरूर देखिएगा, उसमें से आपके एक्जाम में जरूर कुश्चन आएंगे, ओके स्टूडन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, प्लीज लाइक से सब्सक्राइब कीजे, थैंकियो पॉर वाचिंग,